नमस्कार, sarvoch darpan में आपका स्वागत है। मैं करण कुमार तिवारी। आइए नजर डालते हैं आज की खास खबरों पर। प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना का लाभ उठाएँ ग्रामीण।
भाइयों और बहनों, एक और एक और प्रयास जिनका लाभ हमारे गाँव के लोगों को मिलना शुरू हुआ है, और मैं चाहता हूँ गाँव के लोग इसका भरपूर फायदा उठाएँ, और वो है प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना। आने वाले दिनों में ये योजना देश के गाँवों में रहने वाले लोगों का भाग्य बदलने जा रही है। और यूपी देश के उन शुरुआती राज्यों में से एक है जहाँ ये प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना लागू की गई है। काम चल रहा है गाँवों में। इस योजना के तहत गाँव में रहने वाले लोगों को उनकी जमीन, उनके घर के मालिकाना हक के कागज टेक्नोलॉजी के माध्यम से नाप करके ये हक उनको दिया जा रहा है। आजकल यूपी के भी हजारों गाँवों में ड्रोन से सर्वे किया जा रहा है, मैपिंग कराई जा रही है, ताकि लोगों की संपत्ति सरकारी रिकॉर्ड में आपके नाम से ही दर्ज रहे। इस योजना के बाद जगह-जगह जमीनों को लेकर गाँव में होने वाले विवाद समाप्त हो जाएँगे। इसका सबसे बड़ा लाभ ये होगा कि आप गाँव की जमीन या गाँव का कागज घर दिखाकर जब चाहे बैंक से लोन भी ले पाएँगे। और आप जानते हैं कि जिस प्रॉपर्टी पर बैंक से लोन मिल जाए उसकी कीमत हमेशा ज्यादा होती है। यानी स्वामित्व योजना का अच्छा प्रभाव अब गाँव में बने घरों और जमीनों की कीमतों पर भी होगा। स्वामित्व योजना के और इस योजना से गाँव के हमारे करोड़ों गरीब भाइयों और बहनों को एक नई ताकत मिलने वाली है। यूपी में साढ़े आठ हजार से ज्यादा गाँवों में ये काम पूरा भी हो गया है।
सर्वे के बाद लोगों को जो डिजिटल सर्टिफिकेट मिल रहा है, उसे यूपी में घरौनी कहा जा रहा है। मुझे बताया गया है कि इक्यावन हजार से ज्यादा घरौनी प्रमाण पत्र बांटे जा चुके हैं और बहुत जल्द एक लाख और हमारे ये जो गांव के लोग हैं उनको भी ये घरौनी प्रमाण पत्र मिलने वाले हैं।